हे गाइस नमस्कार, मैं आपका दोस्त अमित। स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपके प्यार और आपके रिस्पेक्ट के लिए मेरे स्टूडेंट्स तहे दिल से शुक्रिया। गाइस आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे कि भाई जो बच्चे B.Ed के अंदर, यानी कि B.Ed के अंदर जो बच्चे अपने B.Ed कर चुके हैं या इस साल अपने B.Ed के एग्जाम देंगे सेकेंड ईयर के, तो उन बच्चों के लिए आगे गवर्नमेंट जॉब के अंदर या फिर किसी प्राइवेट स्कूल के अंदर या किसी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो B.Ed का जो Percentage है वो कितना मैटर करता है। क्या गवर्नमेंट जॉब के अंदर भी कोई एक डेडलाइन है कि आपका B.Ed के अंदर इतना परसेंट होना चाहिए, उसके बाद ही क्या आप टीचर लग सकते हैं। तो इस प्रकार के बहुत सारे जो कंफ्यूजिंग पॉइंट्स है बच्चों के माइंड में है। आज इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे कि वास्तव में सच्चाई क्या है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा अनाउंसमेंट, अगर आपके पास टाइम नहीं है और B.Ed first year second year या किसी के भी एग्जाम 2024 के अंदर आप देंगे तो हमारे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जो हैंडमेड नोट्स है गाइज वो अवेलेबल है। आप व्हाट्सएप पर हाई का टेक्स्ट करेंगे, जो नंबर नीचे शो हो रहा है आपका triple nine six zero six zero seven eight five पर हाई का टेक्स्ट करेंगे और पेमेंट के जस्ट बाद पीडीएफ आपके नंबर पर अवेलेबल हो जाएगी। तो गाइस सबसे इंपॉर्टेंट बात यहां है कि सर B.Ed के अंदर मिनिमम कितना Percentage होना चाहिए कि हम लोगों की एक अच्छी गवर्नमेंट जॉब लग जाए। देखिए गाइस, अभी तक जहां तक मान के चलो कोई भी आपकी वैकेंसी है, चाहे वो डी ट्रिपल एस बी की है या केंद्रीय विद्यालय की है, ठीक है, या फिर जो है आर्मी की है या फिर एकलव्य की या फिर स्टेट गवर्नमेंट की जितनी भी वैकेंसी है, अभी यहां तक कोई स्पेसिफिकेशन नहीं दिया गया कि आपका जो Percentage है वो B.Ed में कितना होना चाहिए। बट एक स्टैंडर्ड जो B.Ed का Percentage जो माना गया है वो आपका फर्स्ट डिवीजन होना चाहिए, मान के चलिए। तो जिस हिसाब से आने वाले टाइम के अंदर जब B.Ed के अंदर बहुत सारे चेंजेस किए जा रहे हैं, तो क्या आगे जो Percentage का जो क्राइटेरिया है उसको भी किया जा सकता है? यकीनन गाइस किया जा सकता है, क्योंकि B.Ed करने के बाद या जेबीटी करने के बाद, डीएलएड करने के बाद जो वैकेंसी के लिए बच्चे लाइन में खड़े हैं वो बहुत सारे हैं, क्योंकि एक से यहाँ पर गवर्नमेंट B.Ed को इंटीग्रेटेड करना चाहती है, चार साल का B.Ed इसको करना चाहती है, तो गवर्नमेंट चाहती कैसे ना कैसे जो है ये जो कंपटीशन उसको थोड़ा सा कम किया जाए, बट आपको कंपटीशन कम करने का कोई मतलब फर्क ना पड़े, तो इसीलिए आने वाले टाइम के अंदर ये वाली कंडीशन भी अप्लाई हो सकती है। बट अभी इसकी कोई नोटिफिकेशन नहीं है, कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं है। बहुत सारे स्टेट के अंदर अभी भी ये कंडीशन एप्लीकेबल है कि आपका B.Ed में फर्स्ट परसेंट होना चाहिए, आपका इतना Percentage होना चाहिए। तो ये सारी चीजें अभी कुल मिलाकर स्टेट के अंदर वर्क कर रही हैं। सेंट्रल लेवल पर आने वाले टाइम के अंदर जब B.Ed के अंदर इतने चेंजेस आ रहे हैं तो यकीनन गवर्नमेंट जो है एनसीटीई इसके ऊपर विचार कर सकती है। अब यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि सर अगर बाई चांस ये ऐसी सिचुएशन हो जाती तो हम लोगों को क्या करना चाहिए। देखिए, जिन बच्चों का मान के चलो अपना फर्स्ट डिवीजन नहीं है, मतलब पहले मैं बात करता हूं कि B.Ed के अंदर जो फर्स्ट डिवीजन है वो आपका अमूमन अमूमन बन जाता है, क्योंकि उसके अंदर प्रैक्टिकल वर्क वगैरह बहुत वर्क करते हैं। अगर फिर भी किसी बच्चे का फर्स्ट डिवीजन नहीं बनता है तो वो बच्चा अपना किसी भी एग्ज़ाम के अंदर इंप्रूवमेंट का एग्ज़ाम देके या फिर दोबारा से एग्ज़ाम देकर जिसमें भी एग्ज़ाम में पर्टिकुलर उसके नंबर कम है, वो अपनी Percentage को मिनिमम 60 परसेंट कर सकता है, क्योंकि आने वाले टाइम में हो सकती हैं ये चीज़ें। तो अगर किसी बच्चे का 60 परसेंट से कम है या उसको लगता है कि मेरा जो Percentage है गाइस वो बहुत कम है, तो यकीनी आप कभी भी किसी भी यूनिवर्सिटी से आपने अगर किया है तो आप उसका इंप्रूवमेंट का क्या दोबारा से एग्जाम दे सकते हैं। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि सर देखिए Percentage तो बात बिल्कुल सही है, बट गवर्नमेंट का ये एक फंडा नहीं समझ में आता कि इस प्रकार के चेंजेस लाने का मतलब क्या है। मतलब बिल्कुल साफ है गाइस, क्योंकि देखिए आने वाले टाइम के अंदर एनसीटी भी आपको ये कह चुका है कि हम लोगों को जो क्वालिटी टीचर है वो चाहिए। अब मुझे भी एनसीटी की और गवर्नमेंट की परिभाषा नहीं समझ में आती कि जिस बच्चे ने B.Ed कर लिया है, जो बच्चा अपना एलिजिबिलिटी फुलफिल करता है, उसके बाद जो है बच्चों को मतलब गवर्नमेंट को क्या चाहिए, मतलब टैलेंटेड टीचर का मतलब एक डेफिनेशन नहीं है, मतलब उनको बहुत अच्छा एक टीचर चाहिए। गाइस जो बच्चा ग्रेजुएशन कर लेता है, मास्टर्स कर लेता है, B.Ed कर लेता है, देखिए टीचर बनने के लायक तो डेफिनेटली वो है, बट ऐसा नहीं है। देखिए हो सकता है कि बहुत सारे लोग लेट प्रैक्टिस करना स्टार्ट करते हो, मान लीजिए किसी बच्चे ने बहुत लेट सोचा कि मैं टीचर बनना चाहता हूं, तो चेंजेस करने का मतलब सिर्फ क्या है कि टीचिंग के अंदर जितना कंपटीशन दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, उस कंपटीशन को कम करना कहीं ना कहीं क्या है सरकार का और जो एनसीटी का उद्देश्य हो सकता है। क्योंकि देखिए गाइस अभी क्या है कि टीचिंग जॉब जो है ना वो बिल्कुल सिक्योर जॉब मानी जाती है। मैंने बहुत सारे मेरे पास स्टूडेंट आते हैं कि सर देखिए हम लोग ने बीटेक किया है, मैं एक टेक्निकल कंपनी में बहुत अच्छा पैकेज ले रहा हूँ या फिर बहुत अच्छा पैकेज मैं ले रही हूँ, मैं IT में काम करी, मैंने एमबीए किया, बट वहाँ पर जो जॉब की जो चैलेंजेस हैं ना वो बहुत ज़्यादा है। बहुत सारे बच्चे, खासतौर से मैं बात करूंगा लेडीज़ की, गर्ल्स की, आफ्टर मैरिज क्या है उनके लिए तो बहुत ज़्यादा दिक्कत या प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि उनको कहीं ना कहीं क्या है अपनी पढ़ाई के साथ साथ जॉब के साथ साथ अपनी फैमिली को भी क्या लुक आफ्टर करना होता है। तो बाद में वो डिसीजन लेती है कि इतना सारा मैंने स्टडी, क्योंकि मेरे पास पर्सनली ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट आए हैं, मैं वही बात आपको बोलूंगा जो मेरे साथ घटित हुई है, जो मेरे पास जो बच्चे आते हैं उन्हीं के रिजल्ट के हिसाब से मैं आपसे बात कर रहा हूं। तो उन्होंने बहुत सारे बच्चों ने अच्छा पैकेज वो ले रहे थे, एक एक लाख का, दो दो लाख का, बट उन्होंने अपनी जॉब को टीचिंग में शिफ्ट किया। टीचिंग में स्टार्टिंग में सैलरी अगर देखा जाए, कोई भी अच्छा स्कूल है आपका तो उसमें चालीस पचास हज़ार रुपये से स्टार्टिंग हो जाती है। इंटरनेशनल जो स्कूल है जो दिल्ली एनसीआर के अंदर, और बहुत सारे कम स्कूल भी हैं जहाँ पर बीस पच्चीस हज़ार में भी इनिशियली आप जो है जॉब कर सकते हो। तो उनको ये लगा कि सर देखिए मुझे एक लाख रुपए नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड ही अगर मेरी इनकम हो जाए तो मुझे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसीलिए जो कॉम्पिटिशन है ना वो डे बाय डे क्या है टीचिंग के अंदर बढ़ता जा रहा है। और गवर्नमेंट और एनसीटी कह रही है कि हम लोगों को क्वालिटी टीचर चाहिए। क्वालिटी टीचर का मतलब ये है कि जिसको सच में ही टीचर बनना है वही बच्चा B.Ed करे और वही वैकेंसी भरे। गाइज ये थोड़ा सा एक इंपोज करने वाली चीज है भाई, जिसका मन करे जब वो टीचर बन सकता है, क्योंकि हमारे देश के अंदर डेमोक्रेसी है और हम लोग कभी भी किसी भी कोर्स को चुन सकते हैं, तो कहीं ना कहीं ये चीज बहुत मैटर करती है। तो इसीलिए जो Percentage है उसको आपको बढ़ाना बहुत जरूरी है, आपको अपने एग्जाम पर फोकस करना बहुत जरूरी है, क्योंकि गाइज आने वाले टाइम में कंडीशन बहुत ज्यादा चेंज हो सकती है। तो जब आपके पास टाइम है, खासतौर से जो सेकंड ईयर के बच्चे हैं जो B.Ed फर्स्ट ईयर के पेपर देंगे सेकंड ईयर के, उनके लिए क्या है कि सेकंड ईयर में अच्छी मेहनत करना और फर्स्ट ईयर के बच्चों को अच्छी मेहनत करना। अच्छी मेहनत कैसे करोगे, क्योंकि देखिए गाइस <clears throat> बहुत सारे जो बच्चे हैं वो वर्किंग हैं, कहीं ना कहीं जॉब करते हैं जी, अपनी रोजी रोटी कमाते हैं, बट उन बच्चों की फर्स्ट डिवीजन भी अगर नहीं बन पाए तो अपने जितना भी टाइम आपके पास है गाइज उसमें आप पढ़ना स्टार्ट कीजिए, अपने नोट्स बनाना स्टार्ट कीजिए। अगर आपके पास वो भी टाइम नहीं है, आप सुबह से शाम तक बिजी रहते हो, तो हमारे जो इंपॉर्टेंट नोट्स हैं, हमारे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत नॉर्मल से प्राइस पर आप उसको खरीद सकते हो और आपकी Percentage बहुत अच्छी बन सकती है, इसकी मैं आपकी गारंटी आपसे लेता हूं। और दूसरी बात क्या है कि अगर फिर भी आपको लगता है कि नहीं सर मुझे खुद स्टडी करना है, मुझे खुद पढ़ना है, तो गाइस कम से कम एक घंटा अगर आप अपने आप को दोगे जाके, जब कल आपका जो ना B.Ed में एक अच्छा Percentage बन सकता है। तो इसलिए बहुत सारे बच्चे ये बोल रहे हैं <clears throat> क्योंकि प्राइवेट सेक्टर के अंदर मैं एक बात आपको बता देता हूं, जैसे किसी भी स्कूल के अंदर आप जाते हो तो वहां पर ओवरऑल जो है ना आपका फर्स्ट डिवीजन देखा जाता है। मान लो आपकी ग्रेजुएशन में फर्स्ट डिवीजन है, आपका ट्वेल्थ में है, मास्टर्स में है, B.Ed में है, तो रिज्यूम में क्या है एक अच्छा इफेक्ट जाता है कि बच्चे की ओवरऑल फर्स्ट डिवीजन रही है। तो कहीं ना कहीं जो प्राइवेट सेक्टर है उसमें भी जब आपकी रिज्यूम के आधार पर आपको शॉर्टलिस्ट किया जाता है तो कहीं ना कहीं वो चीज देखी जाती है कि बच्चे के अंदर क्वालिटी कितनी है या कैलिबर कितना है। भाई आपका Percentage अगर थोड़ा कम है तो ऑब्वियसली बात है भाई आप किसी कारण से वो कम रहा होगा, तो इंटरव्यू के अंदर भी ये चीज पूछी जा सकती है कि आपका B.Ed में Percentage कम क्यों है, बट आप ऐसी नौबत ना आने दें, क्योंकि मैं ये मानता हूं कि जो B.Ed के बच्चे हैं, मेरा 17-18 साल का जो एक्सपीरियंस है एजुकेशन के अंदर, मैं यही बच्चों को बताना चाहता हूं कि आप B.Ed के अंदर मिनिमम जो आपकी Percentage है वो कम से कम फर्स्ट डिवीजन आप रखें, उसके बाद डेफिनेटली आपको कोई दिक्कत आने वाले टाइम में बिल्कुल भी नहीं आएगी। फर्स्ट डिवीजन से कम अगर बनता तो आपके लिए दिक्कत है, 70 टू 75 तक अगर आपका नंबर बन जाता तो बहुत अच्छी बात है। तो इसलिए थोड़ी मेहनत आपको करनी, थोड़ी मेहनत हम लोग आपको कराएंगे अपने चैनल के माध्यम से, और थोड़ी मेहनत आपको करनी है, दोनों साथ साथ मिलकर चलेंगे जब ही आप पास हो पाओगे गाइस, और जब ही आप लोगों के अच्छे नंबर आ पाएंगे। तो उम्मीद करूंगा छोटा सा एक वीडियो था, कुछ इंफॉर्मेटिव इंफॉर्मेशन मैंने आपको दी है, इंफॉर्मेशन अच्छी लगी है तो please like share and comment, और मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। तो till then bye, take care guys, मुस्कुराते रहना। Thank you so much.